चलिए ये average का क्वेश्चन देखते हैं जिसमें है a cricketer has completed 10 innings। एक cricketer ने 10 innings आपकी जो है कंप्लीट की है और उनका average है 21.5 runs का। और ये कह रहे हैं कि how many runs must he make in his next inning, कि ये अपने नेक्स्ट इनिंग में कितने रन बनाए ताकि इनकी average कितनी हो जाए, 24 हो जाए। देखिए सिंपल सी बात है कि 10 innings में कितना है इनका है 21.5, तो अगर मैं इसका टोटल देखूं तो कितना आया, 215 आया। और नेक्स्ट इनिंग के बाद इनका कितना हो जाना चाहिए, 24 हो जाना चाहिए। तो नेक्स्ट जो इनका मैच होगा वो कौन सा मैच होगा, 11। इनके 11 मैचों का average 24 हो जाना चाहिए। तो इसका मतलब क्या है कि ये इनको कितने रन बनाने होंगे, इनका टोटल कितना आएगा, तो वो आएगा 264। कितना आएगा, 264। तो सिंपल सी बात है कि 264 में से अगर मैं 215 को माइनस कर दूं तो मुझे पता लग जाएगा कि इनको 11th match में कितने रन बनाने चाहिए। तो इनको बनाने चाहिए 49 runs in his 11th match, ताकि इनका average कितना हो जाए, 24। देखिए सिंपल सा था कि जितना इनका average था उसको हमने इनके नंबर ऑफ मैचेस से मल्टीप्लाई किया और जितना इनको average चाहिए उसको हमने इनकी 11th inning से मल्टीप्लाई किया और दोनों का हमने डिफरेंस देख लिया, वो इनको नेक्स्ट मैच में बनाने होंगे। इसका एक और सिंपल सा तरीका है, वो भी मैं आपको बताना चाहूंगी। क्या कि देखिए इनकी average 10 मैचेस में क्या थी, 21.5, अब कितनी होनी चाहिए, 24। तो सिंपल सी बात है कि 24 मैचेस में जो सॉरी 11th match में इनका कितना हो जाना चाहिए, 24। तो 24 और 21 में कितने का डिफरेंस है, तो हम देखते हैं 2.5 का डिफरेंस है, 2.5 का डिफरेंस है। ये 2.5 का डिफरेंस इनको कितने मैचेस का कवर करना है, 11 मैचेस का। तो जब आप 2.5 को 11 से आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आता है 275। कितना आता है, 27.5। कितना आता है, 27.5। यानी कि ये गैप इनको कवर करना है। और पहले इनके कितने थे, पहले इनके थे 21.5 का average, तो 21.5 और जब आप 27.5 को जब आप प्लस कर देंगे तो आपको पता लग जाएगा कि इनको कितने रन बनाने चाहिए इनके 11th inning में। इजी। तो जो भी तरीका आपको समझ में आए, जो भी तरीका आपको इजी लगे, आप उससे अपना क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। मेरा पर्पस है आपके क्वेश्चन के जो भी जितने भी तरीके हैं आपको बताऊं, ताकि जो भी आपको इजी लगे आप खुद सेलेक्ट करें। मैं एक बार रिपीट कर दूं कि 21.4 वाला जो था कि 21.5 जो इनकी average है उसको 24 तक पहुंचाना है, यानी कि कितने का डिफरेंस कवर करना है, 2.5 का, और कितने मैचेस का, 11 मैचेस का। तो जब आप इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो आता है 27.5 और इनका अपना average 21.5 तो इनको बरकरार रखना ही है, मतलब उतने तो इनको रन्स तो बनाने ही होंगे। और जब हम इन दोनों का टोटल करते हैं तो आता है 49.0 यानी कि 49। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया हो और हमारी वेबसाइट पे जाते रहें और Nalanda IAS Academy के चैनल को Subscribe करें इसी तरह के और वीडियोस को देखने के लिए।